Hello friends, welcome to our channel IAS DARBAR. Discussion में बहुत बहुत स्वागत है। आज बहुत अच्छे अच्छे न्यूज़ को हम लोग देखने वाले हैं। 9th October है आज, कल से हमारा Discussion शुरू हो चुका है। जिसको नहीं मालूम है वो कल के वीडियो को भी देख सकते हैं। इंपॉर्टेंट आर्टिकल था, उसको डिस्कस कर दिया गया है। तो आइए आज की शुरुआत करते हैं और सबसे पहले हम कोटेशन देखेंगे। ये कोटेशन एजुकेशन के ऊपर है। आप एजुकेशन के किसी भी ऐसे में या फिर अपनी समझदारी के अनुसार पेपर 4 में आप इसका यूज़ कर सकते हैं ऐसे कोटेशंस का। To educate a person in mind and not in morals is to educate a menace to society. तो अगर हम किसी को एजुकेट कर रहे हैं, मान लीजिए अपने यहाँ पर आप जो भी न्यू कमर हैं या लिटरेसी रेट को बढ़ाना चाहते हैं, एजुकेट करना चाहते हैं बच्चों को, तो सिर्फ अगर हम इन नंबर्स के टर्म्स में एजुकेशन को बढ़ा रहे हैं लेकिन आप कुछ morals नहीं सिखा रहे हैं उनको, तो ये सोसाइटी के लिए ख़तरनाक हो सकता है, सोसाइटी के लिए बहुत हार्मफुल हो सकता है आगे चल कर के, ऐसा मानना है। तो हमें एजुकेशन का जो रियल मतलब है उसको समझने की ज़रूरत है और उसके अकॉर्डिंगली ही एजुकेट किया जाना चाहिए आगे आने वाले जनरेशन को। फाइन, सो देखिए आज के Discussion में हमेशा की तरह कोटेशन आपको मिल चुका है। Backgrounder के तौर पर कुछ पॉइंट मैं आपको बताऊंगी, इसको आपको ध्यान से सुनना है। इसके अलावा आर्टिकल डिस्कस करेंगे हम लोग, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल है आज का। आपको मेंस के लिए क्वेश्चन भी दिया गया है आंसर राइटिंग करने के लिए, और आंसर राइटिंग करके आप जो हमारा टेलीग्राम ग्रुप है आंसर रिव्यू का, वहाँ पर अपलोड कर देंगे। ठीक है, हमेशा की तरह जैसे पहले आप लोग आंसर लिख के अपलोड किया करते थे, वैसे ही आंसर लिख करके टेलीग्राम ग्रुप पर पीडीएफ के फॉर्मेट में अपलोड करेंगे सभी लोग। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी दिया गया है, करंट अफेयर्स का ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, वो आपके लिए बिल्कुल फ़ायदेमंद है, उसको आप ज़रूर प्रैक्टिस कीजिए। आपको आंसर आता है या नहीं आता है आप अपनी तरफ से गेस कीजिए, because अगर आप यूपीएससी का पेपर देखते हैं तो it's all जो भी क्वेश्चंस हैं that based on the analysis, वो गेस पर बेस्ड होता है। आपको वहाँ पे वैसे भी बहुत क्लियर कट आंसर नहीं आ रहे होते हैं। तो इसीलिए अगर आप अभी से इस ये ट्रेनिंग लेते हैं कि अगर आपको एक भी ऑप्शन आता है तो आप कैसे एलिमिनेट कर सकते हैं, अगर आपको एक ऑप्शन आता है तो कैसे आप उससे आंसर निकाल सकते हैं, तो ये सारे जो टेक्निक्स हैं वो अभी से आपको सीखना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको मैं डेली यहाँ पर दे रही हूँ, वो आपको लास्ट में मिलता है, तो थोड़ा सा पेशेंस के साथ वहाँ तक जाएंगे, क्वेश्चन को देखेंगे, फिर उसका आंसर कमेंट में करेंगे आप लोग। फाइन।
आज के Discussion में क्या कुछ खास है ये देख लेते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग और हम लोग डिस्कस करने वाले हैं ART Bill के बारे में। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी सितंबर में इसको पेश किया गया ART Bill को, ART Bill को। ये क्या है, how it is different from surrogacy bill, इसमें क्या लूप होल्स हैं और किन किन बातों का इसमें ध्यान रखा गया है, ये सब डिस्कस करने वाले हैं। What is TRP? TRP के बारे में आप अक्सर बोलते रहते हैं या आप सुनते रहते हैं कि TRP के लिए ये शो है या TRP को बढ़ावा देने के लिए ये चीज़ें की जा रही हैं। What is all about this TRP, तो इसके बारे में हम बात करेंगे because ये न्यूज़ में चल रहा है अभी। PPP Model क्या होता है, Vijay Kelkar Committee किस चीज़ से संबंधित है, उन्होंने क्या कहा है इकोनॉमी में या किस चीज़ से संबंधित है, उसके बारे में हम बात करेंगे। Earthshot Prize क्या होता है, Earthshot Prize prelims में क्वेश्चन बन सकता है इसके बारे में। और जो GARP Action Plan है वो क्या है, will talk about this also. And apart from that हम लोग और भी कई चीज़ों को डिस्कस करने वाले हैं जो इसमें लिखी हुई नहीं है, तो बहुत ही पेशेंस के साथ आपको पूरा Discussion यहाँ पर सुनना है। तो फर्स्ट न्यूज़ से स्टार्ट करते हैं और फर्स्ट न्यूज़ में ही हम लोग डिस्कस करने वाले हैं TRP को। और TRP भी न्यूज़ में कैसे आ गया, because मुंबई पुलिस ने ये एलिगेशन लगाया है कि TRP फ्रॉड हो रहा है बहुत ज़्यादा। और TRP फ्रॉड का जो एलिगेशन है ये रिपब्लिक भारत जो टीवी चैनल है जहाँ पर आप न्यूज़ अक्सर सुनते हैं, तो वो और इसके अलावा दो अदर और चैनल हैं जिस पर ये एलिगेशन लगा है कि ये लोग TRP फ्रॉड कर रहे हैं। तो TRP का फुल फॉर्म पहले आपको मालूम होना चाहिए। तो what is the full form? Television television rating point, ये है TRP, ठीक है। इसके अलावा एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट जो आपको मालूम होना चाहिए कि B A R C, B A R C यहाँ पर जो है वो भाभा एटॉमिक वाला नहीं है, आप कंफ्यूज हो सकते हैं। BARC का मतलब यहाँ पे एक काउंसिल से है, ठीक है। और ये जो काउंसिल है ये ओवरऑल काम करती है, ये डाटा जो TRP का होता है उसको निकालना, एक्सेस करना। तो क्या होता है ये TRP, थोड़ा सा इसको समझते हैं बहुत ही सिंपल से लाइन में। हालांकि इसके बारे में एक्सप्लेन्ड पेज पर भी बहुत डिटेल में दिया हुआ है, लेकिन आप इसको बस दो तीन बातें जानिए जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। TRP में एक्चुअली ये निकाला जाता है कि किस समय में किस जगह पर कौन से लोग, किस कैटेगरी के लोग, किस टाइप का जो न्यूज़ है या सीरियल्स है उसको देख रहे हैं और कितने लंबे समय तक देख रहे हैं। तो इसमें बेसिकली जो वो पूरा रीज़न होता है, सोशियो इकोनॉमिक रीज़न होता है, उसकी वहाँ का पूरा टाइम एक्सेस करते हुए जो वहाँ की डिमांड है उसको चेक किया जाता है कि ये TRP का एग्जैक्टली मतलब ये होता है कि इससे फिर आपका क्या होता है, चैनल के जो व्यू हैं या रेटिंग्स है वो बढ़ जाती हैं। तो एलिगेशन क्या है, चार्ज यही है इन चैनल्स के ऊपर कि ये लोग ये जो TRP का डाटा है, चूँकि ये डाटा बहुत सीक्रेट होता है, अब यहाँ पे ये जो सोशो इकोनॉमिक पूरा डाटा निकाला जाता है, इसमें टाइम टेबल को चेक किया जाता है, ये सीक्रेट होता है। और इसको जो BARC है उसने एक प्राइवेट इंस्टीट्यूशन को दिया था ये चेकआउट करने के लिए और डाटा को कलेक्ट करने के लिए। अब इन पर ये आरोप लगे हैं इन चैनल्स के ऊपर कि ये इस डाटा का यूज़ कर रहे हैं और इसको मिसयूज़ कर रहे हैं अल्टीमेटली, मतलब इस डाटा को यूज़ करके उस समय पर, पर्टिकुलर उस समय पर वही चीज़ें वो टीवी पर लेके आ रहे हैं जिसको कि लोग देख रहे हैं या उससे वो TRP ब्रांडिंग हो रही है। But the problem is this कि ऐसा मानना है, पुलिस का ये कहना है कि इसके आड़ में बहुत सारे फ्रॉड न्यूज़ को दिखाया जा रहा है ताकि लोग बहुत ही इंटरेस्ट के साथ उसको देखें, भले ही उसमें सच्चाई हो या फिर ना हो। तो ये चीज़ है यहाँ पे। एक और इम्पॉर्टेंट फैक्ट जो आपको एकदम ध्यान रखना है, प्रीलिम्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज़ बार ओ मीटर। ध्यान दीजिएगा, बार ओ मीटर। अब ये जो मीटर है इसका क्या यूज़ होता है, ये मेज़र किया जाता है, यही ये जो बार ओ मीटर है ये TRP को मेज़र करता है, ठीक है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि बार ओ मीटर क्या है, ये न्यूज़ में था, इस टाइप से कुछ चीज़ें आ सकती हैं। बस यही चार पांच चीज़ें हैं जो आपको ध्यान में रखना है कि ये क्या है, इसमें किस तरीके से काम होता है, बार ओ मीटर क्या है, ये इसको रेगुलेट करती है, मेज़र करती है, चेक करती है। TRP का फुल फॉर्म भी मालूम होना चाहिए, कुछ छोटे मोटे एग्जाम में फुल फॉर्म पूछ सकते हैं, टेलीविज़न रेटिंग पॉइंट, ठीक है। नाउ चलते हैं अगले आर्टिकल की तरफ, और आर्टिकल बहुत इंपॉर्टेंट है आज का। पहला है बिल ऑफ एक्सक्लूजन। ये कहाँ पे आ जाएगा, ये सिलेबस में कई जगह पे एसोसिएट हो जाएगा। तो सबसे पहले आप इसको रख सकते हैं सोशल इश्यूज़ में, ठीक है। सोशल इश्यूज़ कहाँ पर है, जीएस पेपर वन, ठीक है। वहाँ पे हम वुमेन की बात करते हैं तो जीएस पेपर वन में सोशल इश्यूज़ में आ जाएगा ये। Apart from that GS paper two में भी आ जाएगा। टू में क्या है, सोशल जस्टिस है वहाँ पर, तो GS paper two social justice में आ जाएगा। एंड फिर इसके बाद ये यहीं पर हेल्थ है जीएस पेपर टू में ही, तो एक तो सोशल जस्टिस और दूसरा हेल्थ वाला सेक्शन जो है वहाँ पर ये जो है ये आ जाएगा। इसके अलावा और भी कई जगह पर है, पॉलिटी में भी है क्योंकि हम इसमें फंडामेंटल राइट्स वगैरह की बात करने वाले हैं। तो सिलेबस के कई सारे सेक्शन से ये पूरा बिल या पूरा मुद्दा जो है वो जाकर के जुड़ता है। अब देखते हैं क्या कुछ कहा गया है। असिस्टेड Reproductive Technology Bill लाया गया है, ART Bill इसी को कहा जा रहा है। तो let's see what is the what is the all conclusion और क्या चीज़ें कही गई हैं इसमें। सरोगेसी बिल के बारे में आप लोगों को मालूम होगा, मुझे लगता है ऐसा कि 2019 में चूँकि ये बिल आया था और हमने कई बार इस पर डिस्कशन किया था सरोगेसी रेगुलेशन बिल के ऊपर, जिसमें सरोगेट मदर के राइट्स वगैरह की बात की जा रही थी और भारत में।
जो ये प्रेगनेंसी हुड है इसको कमर्शलाइजेशन नहीं करना चाहिए और कमर्शलाइज नहीं किया जा सकता है। ये एक बहुत बड़ा मुद्दा था सरोगेसी बिल को लाने का। इसके अलावा जो मदर हैं, जो सरोगेट मदर हैं, उनका एक्सप्लॉयटेशन नहीं होना चाहिए, तो इसके लिए वहाँ पर एल्ट्रिस्टिक कॉन्सेप्ट लाया गया था कि जो जो फैमिली मेम्बर हैं वही सपोर्ट कर सकते हैं इसमें। और उसमें भी उसका भी फिर एक फ्लॉ था कि इससे क्या होगा कि फैमिली में ही जो नई बहू है या फिर जो वुमेन है उनका एक्सप्लॉयटेशन हो सकता है। तो कुछ इसी तरीके से एक, लेकिन चूँकि वो सरोगेसी बिल अलग था और ये ART Bill अलग है, असिस्टेड Reproductive Technology बिल। तो देखिए इसमें क्या होता है, इसको अगर आपको बहुत ही लिमिटेड वर्ड में समझना है what is ART all about, तो रिप्रोडक्शन के लिए जो अलग अलग टेक्नोलॉजीज़ का इस्तेमाल होता है उस वो सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं, असिस्टेड रिप्रोडक्टिव टेक्नोलॉजीज़ में आ जाती हैं। तो इसमें इनविट्रो फर्टिलाइजेशन, ये सारी चीज़ें इसमें आ जाती हैं। अब उसको रेगुलेट किया जाना है क्योंकि जिस तरीके से ये बहुत सारे ऐसे कपल जो कि इनफर्टाइल हैं, दे नीड बेबी और उनकी डिमांड को पूरा करता है, तो वहीं अदर हैंड ये इसको रेगुलेट किया जाना भी बहुत ज़रूरी है और इसी के लिए इस, ये एक रेगुलेशन बिल लाया गया है। लेकिन ये जो राइटर हैं ये ऑब्वियसली इसके कुछ कंसर्न्स को यहाँ पर रेज़ कर रही हैं। इनका कहना है कि बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें इसको ध्यान नहीं दिया गया इस पूरे बिल को लाने के समय में, और वो क्या कंसर्न है उसको हम लोग देखते हैं। तो पहला कंसर्न तो उनका ये है कि who access the ART, ठीक है, किसके पास का एक्सेस होगा, फर्स्ट कंसर्न ये है। उसके बाद इसमें किसको इंक्लूड किया गया, किसको एक्सक्लूड कर दिया गया। तो देखिए इंक्लूजन में जो मैरिड कपल हैं, मैरिड हेटेरोसेक्सुअल कपल, इसको वहाँ पर इंक्लूड किया गया है, and a woman above the age of marriage to use ARTs, यानी कि वुमन, देखिए इसमें यहाँ पे मैरिड वुमन नहीं लिखा गया है, वुमन जो कि एज ऑफ मैरिज के ऊपर यानी कि 18 साल से ऊपर की जो लड़कियां हैं उनको भी इसमें इंक्लूड किया गया है। लेकिन जो एक्सक्लूजन है वो बहुत तगड़ा है। एक्सक्लूजन में सिंगल मेन को इससे बाहर किया गया है, कोहेबिटिंग हेटेरोसेक्सुअल कपल्स को बाहर किया गया है, एलजीबीटी कम्युनिटी को भी इसमें बाहर कर दिया गया है। तो ये इसका एक लूप होल है और राइटर का कहना है कि इस एक्सक्लूजन के बाद से अगर आप ध्यान से देखेंगे तो कितने सारे राइट्स हैं जो यहाँ पर वॉयलेट हो रहे हैं। सबसे पहले आर्टिकल 14 वॉयलेट हो रहा है जो राइट टू इक्वलिटी की बात करता है और वो यहाँ पर पूरी तरीके से वॉयलेट हो रहा है। फिर कुछ केसेस का भी इन्होंने जिक्र किया है कि उन चीज़ों को ध्यान में नहीं रखा गया। आर्टिकल 21 जो है वो भी वॉयलेट हो रहा है, एज पर द राइटर वो वो कह रही हैं उनके हिसाब से जो आर्टिकल 21 है जहाँ पे आप आपके राइट टू प्राइवेसी है वो भी इसमें हार्म हो रहा है। इसके अलावा कुछ और केसेस जिसमें कि नवजोत जौहर केस था, Justice Chandrachud exhorted the state to take positive step for equal protection for same sex couple। जिसमें अगर सेम सेक्स कपल को बाहर किया गया है तो कहीं ना कहीं वो जो केस था उसका जो वर्डिक्ट था नवजोत जौहर केस का उसको भी इसमें नज़रअंदाज कर दिया गया है। ठीक है, ये सारे इसके लूप होल्स हैं। इसके अलावा देखिए क्या किया गया है, सरोगेसी बिल से अलग, अनलाइक द सरोगेसी बिल, इसमें फॉरेन जो फॉरेन सिटीजन्स हैं उनको प्रोहिबिट नहीं किया गया है। There is no prohibition on the foreign citizen accessing ARTs। ठीक है, so the foreigners can access ART but not Indian citizen in loving relationship। तो ये क्या है, ये एक फ्लॉ है, एक लूप होल है जो राइटर यहाँ पे बता रही हैं कि फॉरेन सिटीजन्स को तो आपने अलाउ कर दिया, but what about the Indian couple? जो इंडियन कपल हैं आप उनको अलाउ नहीं कर रहे बल्कि उनको आप बाहर कर रहे हैं। क्या ये हमारे true spirit of the constitution को शो कर रहा है? नहीं कर रहा है, ये उससे फेल हो रहा है। तो इस तरीके के जो इलॉजिकल स्टेप्स लिए जा रहे हैं लॉ के द्वारा और लेजिस्लेचर एग्जीक्यूटिव के द्वारा वो सराहनीय नहीं है। अपार्ट फ्रॉम दैट दो जो अदर कंसर्न्स हैं वो भी यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा, जैसे कि आर्टिकल 23 का कहना है राइटर का कि आर्टिकल 23 का भी वायलेशन हो रहा है because there is no compensation और रीइंबर्समेंट। यहाँ पे कोई भी ऐसा कंपनसेशन नहीं है, कोई रीइंबर्समेंट नहीं है। ठीक है, जो भी इन्वॉल्व होते हैं इस पूरे प्रोसेस में, इस टेक्नोलॉजी को के ट्रांसफ़र के प्रोसेस में, उसमें कोई कंपनसेशन का जिक्र नहीं किया गया है। तो एक तरीके से जो आर्टिकल 23 है वो क्या करता है, फोर्स्ड लेबर को रोकता है, राइट। आपको याद अगर है फंडामेंटल राइट्स, तो आर्टिकल 13 में फोर्स्ड लेबर है उसको प्रोहिबिट करता है। तो यहाँ पे इनका कहना है कि अगर आप कोई कंपनसेशन नहीं देते हैं, कोई कोई ऐसा प्रोटेक्शनिस्ट मेजर्स लेकर के नहीं आते, इसका मतलब है कि आप फोर्स्ड लेबर को बढ़ावा देने की कोशिश करें, जो कि फिर से फंडामेंटल राइट्स का यहाँ पर उल्लंघन हो रहा है। और इस तरीके के कई सारे ऐसे कंसर्न्स हैं जो यहाँ पर रेज कर रही हैं राइटर। उनका मानना है कि ये जो एक पेट्रियार्कल माइंडसेट है उसको बदलने की ज़रूरत है, और ये जो एक इंस्टीट्यूशन ऑफ मैरिज है कि आपको मैरिज करना ही पड़ेगा अपने लाइफ को आगे बढ़ाने के लिए, ये जो एक माइंडसेट इतने सालों से चलता आ रहा है उसको भी यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है। और altruistic act is possible only once a woman has fulfilled her duties to the patriarchal institutions of marriage. तो जहाँ पे भी ये एल्ट्रिस्टिक वर्ड आ जाता है या फिर इस तरीके का कोई फिनोमेना आ जाता है तो वो क्या करता है, जो वुमेन है फिर से उनकी आज़ादी को रोकता है और उनके राइट्स को यहाँ पर हैम्पर करने की कोशिश करता है। इसके अलावा बिल में कई और चीज़ें कही गई हैं like pre implementation genetic testing and where the embryo suffers from the pre existing heritable and तो इसमें क्या हो सकता है कि ये जो रिक्वायरमेंट्स हैं।
जेनेटिक टेस्टिंग वगैरह का, तो उससे कि कोई ऐसा जेनेटिक डिजीज़ ना हो, ये सब चीज़ें ना हो, तो उसके लिए वो ख़तरनाक भी हो सकता है। यानी कि यहाँ पे जो ह्यूमन राइट्स है, जो लाइफ है, राइट टू लाइफ है, वो भी हैम्पर हो रहा है समहाउ, क्योंकि एक तरफ क्या हो रहा है, टेस्टिंग हो रही है, जेनेटिक टेस्टिंग हो रही है, जो इम्प्लांटेशन होता है उसके पहले बिल में कहा गया है the bill requires pre implantation genetic testing and where the embryo suffers from the pre existing heritable life threatening और genetic disease it can be denote for the research and commissioning parties permission. तो पार्टी की परमिशन के बाद ये सारे प्रोसेस हो सकते हैं। And these disorder need specification और the bill risk promoting the impermissible program of engineers. So prior version of the bill regulate research using embryos and which must be brought back. Uh, तो जो पिछला बिल था, राइटर कहना है कि वो बिल इससे थोड़ा बेहतर था, जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें रेगुलेट की जा रही थी, एम्ब्रॉयज़ को भी रेगुलेट किया जा रहा था, उन पर रिसर्च को रेगुलेट किया जा रहा था, लेकिन इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। और जो सरोगेसी का बिल है और ART वाला बिल है, that there is a considerable overlap between both of the sector. तो दोनों में कहीं ना कहीं एक ओवरलैप है and this bill do not work in tandem. Core ART process are left undefined. अब क्या है एक और कंसर्न, वो ये है कि जो ART का प्रोसेस होगा पूरा, कोर एक्चुअली में क्या प्रोसेस होगा, कैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी, वो सब अनडिफाइंड है, कुछ भी डिफाइन नहीं किया गया है। एंड अपार्ट फ्रॉम दैट जो ऐसे कपल हैं इनफर्टिलिटी uh, या कोई ऐसे commissioning couple, infertility, ART clinics, banks, इन सभी को सही तरीके से सिंक्रोनाइज किया जाना चाहिए था, इन सभी को डिफाइन किया जाना चाहिए था, जिस जिन इन हर चीज़ की कमी यहाँ पर सीधे तौर पर देखने को मिल रही है। And the same offending behaviour under both bill are punished differently. तो जो सरोगेसी बिल है और ART बिल है उसमें ऑलमोस्ट सेम बिहेवियर है, ऑफेंस सेम टाइप के हैं, लेकिन उसको जो पनिशमेंट मिल रहा है वो बहुत अलग अलग तरीके से मिल रहा है। तो why these kind of discrimination are there? तो इस चीज़ पर भी राइटर ने उठाया है सवाल कि ऐसा क्यों है जब सरोगेसी और ART ऑलमोस्ट सेम तरीके की चीज़ें हैं, तो यहाँ पे उसको टेके उसको मेज़र करने का, एड्रेस करने का एक्शन भी सेम होना चाहिए था। वाई इट इज़ डिफरेंट, कि उसको अलग अलग तरीके से नापा तोला जा रहा है। And the bill requires clinic and bank to maintain a grievances. Obviously एक ऐसी कमेटी बनाई जानी चाहिए जहाँ पर जो भी ग्रेवेंसेस आते हैं उसको उसको काउंटर किया जा सके, उसको एड्रेस किया जा सके, और ऐसी चीज़ें बिल के अंतर्गत होनी चाहिए थी जिसको कि यहाँ पर इंक्लूड नहीं किया गया। The S R B and the bill impose high sentences eight to eight to twelve years and hefty fines, poor enforcement of PCPNDT Act 1994.
तो अभी तक जो भी पुराने कानून हैं हमारे यहाँ पर उनका प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रहा है और उसके बाद हम जो नए नए बिल हैं उसमें एक से एक सेंटेंसेस को और कानून को ला रहे हैं। ज़रूरी क्या है? ज़रूरत है हर चीज़ को इम्प्लीमेंट करने की, सही समय पर इम्प्लीमेंट करने की, ना कि हम नए नए कानून को लाएं। सबसे बड़ा मुद्दा ये है कि जो इसके ethical concerns हैं उसको रेज़ किया जाए इससे, क्योंकि ऐसे मिलियंस ऑफ लोग हैं, पीपल हैं, they need child but they don't have, और उनके अगर आप इश्यूज़ को यहाँ पर रेगुलेट नहीं कर रहे हैं, उनके इश्यूज़ को आप तवज्जो नहीं दे रहे हैं, प्रायोरिटी नहीं दे रहे हैं, तो इस चीज़ को भी एक, एक ऑब्वियसली ये एक ethical कंसर्न, एक ethical इशू है और यहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट को एक इसको नेशनल इंटरेस्ट की तरह देखा जाना चाहिए और उसके अकॉर्डिंगली कैसे इसमें बिहेव करना है, पब्लिक ऑर्डर क्या होना चाहिए, मोरालिटी को ध्यान में रखते हुए, फॉरेन स्टेट को कितना इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, तो फ्रेंडली रिलेशन अगर आपको रखना है फॉरेन स्टेट के साथ तो फिर कैसा आपको पूरा कानून बनाना चाहिए, इन सबको देखते हुए सारे बिल को फिर से रिव्यू किया जाना चाहिए। क्योंकि अभी ये चूँकि कमेटी में है और राज्यसभा में कमेटी को भेजा गया है कि इस पर जो भी चीज़ें हैं चेकआउट किया जाए, एनालिसिस किया जाए, तो इसीलिए अब क्या होगा, कई सारे ऐसे राइटर हैं जो अपने कंसर्न्स को यहाँ पर लिखेंगे, जो उनको लगता है सही गलत उसको यहाँ पर लिखेंगे और फिर ऑब्वियसली न्यूज़पेपर के थ्रू हम कई सारी बातें कमेटीज़ तक पहुँचाते हैं, जो लॉ मेकिंग बॉडीज़ है वहाँ तक पहुँचाते हैं और ये बहुत ही अच्छा तरीका होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला आर्टिकल है reimagine the public sector, public private sector. तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको जिसका मालूम है। अब चाहिए कहाँ पर आ जाएगा सिलेबस में, आपको अंदाज़ा लग गया होगा। अब इंफ्रास्ट्रक्चर में आ जाएगा, जीएस पेपर थ्री इकोनॉमी में आप देखेंगे एग्जैक्टली मेंशनड है इंफ्रास्ट्रक्चर। इंफ्रास्ट्रक्चर वाली सेक्शन में हम इस पूरे टॉपिक को रखेंगे और इसमें जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट है आप उसको वहाँ पर जाकर लिख सकते हैं। तो पोस्ट कोविड रिकवरी के लिए एक प्रॉपर प्लान होना बहुत ज़रूरी है, राइट। तो अब इसके लिए क्या कर सकते हैं, तो अगर हमें रिकवरी करनी है तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना पड़ेगा और इंफ्रा डेवलपमेंट करने के लिए पैसा चाहिए जो कि सरकार के पास नहीं है। तो अब इसमें सबसे अच्छा ऑप्शन क्या निकल के आता है, सबसे अच्छा ऑप्शन निकल के आता है पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप, कि ऑब्वियसली पब्लिक का रेगुलेशन हो यानी गवर्नमेंट का रेगुलेशन हो, प्राइवेट का इन्वेस्टमेंट हो और इस पार्टनरशिप से हम इन्वेस्टमेंट करें ताकि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करें, ताकि यहाँ पे जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट हो और लोगों का कि ये जो प्रॉब्लम है वो धीरे धीरे ख़त्म हो और हमारी इकोनॉमी फिर से अपनी ग्रोइंग स्टेज में चली आए वापस, ठीक है। अब ये जो PPP Model है ना, ये बहुत फेमस मॉडल है, बहुत सारे लोगों ने इसको रिकमेंड किया है। While we have had some notable success, obviously हमें हमने PPP Model पर बहुत सारे काम पहले भी किए हुए हैं और अब जो पोस्ट कोविड रिकवरी का प्लान होना चाहिए वो इससे अलग नहीं होना चाहिए, बल्कि इसको इंक्लूड करते हुए होना चाहिए।
देखिए इकोनॉमिक सर्वे 2017-18 में क्या कहा गया था। जो जो लोग फ्रेशर हैं वो ध्यान रखेंगे, सर्वे वगैरह आपको पढ़ना पड़ता है और यकीन मानिए अगर आप लोग न्यूज़पेपर बहुत अच्छे से पढ़ेंगे, बहुत ध्यान से पढ़ेंगे, इस Discussion के बाद एक बार न्यूज़पेपर को ज़रूर व्यू किया कीजिए, एक बार देखिए कि उसमें क्या चीज़ें लिखी हुई हैं, तो उससे आपके दो तीन फ़ायदे होंगे। एक तो आपको कॉम्प्रिहेंशन काफ़ी आपका आसानी से हो जाएगा सी सैट में। दूसरा क्या होता है कि जो ये डाटा फैक्ट डाटा ये सब आपको सर्वे वगैरह में मिलता है बाद में, तो वो आपको बहुत नया नया सा नहीं लगता है, because आपने सालों भर अगर न्यूज़पेपर पढ़ा है, एनालिसिस सुना है और आपके दिमाग में एकदम पिक्चर क्लियर है, तो आपको कुछ भी बहुत मुश्किल नहीं लगता। और एक और रिक्वेस्ट है दोस्तों कि अपना नोट्स ज़रूर बनाइए। करंट अफेयर्स अगर आप लोग इतनी मेहनत कर रहे हैं, इतना पढ़ रहे हैं डेली, तो नोट्स अपने बनाइए, क्योंकि लास्ट मोमेंट में जब आप मैगज़ीन को फुलफ़िल करने में लगे रहते हैं कि चलो ये वाली मैगज़ीन पढ़ लेते हैं, वो वाली मैगज़ीन पढ़ लेते हैं, तो एक तो आपके पास कई सारे ऑप्शन होते हैं मैगज़ीन्स को लेकर के, आप बहुत कंफ्यूज हो जाते हैं। दूसरी चीज़ क्या है कि आप जब मैगज़ीन में पढ़ते हैं तो सारी बातें आपको याद नहीं होती, आप बहुत भूलने लग जाते हैं। लेकिन वही अगर आपका अपना नोट्स होगा तो आप उसको कई बार रिवाइज़ कर सकते हैं, उसको कई बार आप पढ़ सकते हैं, तो वो बहुत फ़ायदेमंद होता है दोस्तों। तो अपना नोट्स आप लोग ज़रूर बनाया कीजिए। आइए अब टॉपिक पर चलते हैं। इकोनॉमिक सर्वे 2017-18 में कहा गया था कि 4.5 ट्रिलियन डॉलर का 2040 तक हमें इन्वेस्टमेंट इंफ्रा में, इंडिया के इंफ्रास्ट्रक्चर में इन्वेस्टमेंट करने का प्लान बनाना होगा, और वो कैसे होगा इसका एक प्रॉपर रोड मैप हमारे पास होना चाहिए। तो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को रिवाइव करने के लिए लगातार कहा जा रहा है। Flow into the infrastructure creation to more sustainable level of around 40% will be a key to attain this threshold. तो हमें इसका एटलीस्ट 40% चाहिए होगा। And the refreshing institutions and policies of channeling financing. तो यहाँ पे दो वे बताए गए हैं। The challenge of the ramping up the private investment infrastructure will need action of two front. दो जगह पर हमें काम करने की ज़रूरत है। पहला क्या है कि इंस्टीट्यूशंस को रिफ्रेश किया जाए, राइट, पॉलिसीज़ को अच्छा बनाया जाए, एक सस्टेनेबल पॉलिसी, लॉन्ग टर्म चलने वाली पॉलिसी बनाई जाए। और दूसरा क्या है, the prohibit a stable durable and empowering, providing the providing the stable durable and empowering ecosystem for private players. आपको प्राइवेट प्लेयर्स के लिए सिस्टम को अच्छा बनाना होगा, स्ट्रांग बनाना होगा, तभी वो लोग इन्वेस्टमेंट करेंगे, राइट। अगर उनको ऐसा लगेगा यहाँ पे तो हर दूसरे दिन पॉलिसी बदल जाती है, पता चला कि अभी टैक्स रेट स्लैब इतना है, फिर टैक्स स्लैब ये कर दिया गया, फिर रेट इतना बढ़ा दिया गया, फिर गवर्नमेंट, इसके लिए जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है ये भी बहुत मैटर करती है। तो अगर ऐसा आपको लगता है कि गवर्नमेंट बार बार आ रही है जा रही है, तो वो भी एक एक निगेटिव फैक्टर होता है इसके लिए। तो प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को बढ़ावा देने के लिए जो एक एक प्रॉपर इकोसिस्टम है उसको एम्पावर किया जाना चाहिए। और इसके लिए Vijay Kelkar Committee बनाई गई थी। आपको बताऊं, आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि Vijay Kelkar Committee किस चीज़ से संबंधित है, तो ये याद रखिएगा Vijay Kelkar Committee यही PPP Model को इन्हांस करने के लिए, इसके इकोसिस्टम को अच्छा बनाने के लिए 2015 में बनाया गया था। ठीक है, तो केलकर साहब ने क्या कहा था, इन्होंने कहा था अपने रिपोर्ट में कि ये गिव एंड टेक रिलेशन होना चाहिए। अगर आपको प्राइवेट रिलेशन को स्ट्रॉन्ग करना है, प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को बढ़ाना है, तो जो अप्रोच हो वो गिव एंड टेक का, ऐसा नहीं कि बस ले लो पैसे आने दो, बस इन्वेस्टमेंट आने दो, उनको दो कुछ मत, ऐसा नहीं होगा। आपको उनके लिए एक ऐसा एनवायरनमेंट क्रिएट करना पड़ेगा जहाँ पर उनको प्रॉफिट दिखाई दे। क्योंकि कोई भी बंदा जिसको प्रॉफिट नहीं होगा ना किसी भी चीज़ में, अगर आप ये एनालिसिस सुन रहे हैं तो आपको प्रॉफिट दिखता होगा, आपको लगता होगा हाँ मुझे समझ में आती हैं चीज़ें, मुझे आम भाषा में मिल जाता है, या बहुत जो भी चीज़ें हैं इसके पीछे एक कारण होगा। आप चाहें तो लिख सकते हैं कमेंट में कि आपको क्या फ़ायदा मिल रहा है। तो बिना हमें जब तक कोई फ़ायदा नहीं मिलता, जब तक हम कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं करते। अब इन्वेस्टमेंट सिर्फ मॉनेटरी नहीं होता, हम अपने टाइम का इन्वेस्टमेंट, हम अपने आ, सोच का इन्वेस्टमेंट, हम अपने आइडियाज़ का इन्वेस्टमेंट, तो वो तब होगा जब उनको कोई प्रॉफिट नज़र आएगा। तो केलकर साहब ने भी सेम चीज़ें कही थी कि आप गिव एंड टेक जो मेथड है उसको आपको फॉलो करना होगा गवर्नमेंट को, और उनके लिए एक प्रॉपर एक प्रॉपर एनवायरनमेंट, और एनवायरनमेंट में क्या चीज़ें होती हैं, अगर आप प्राइवेट सेक्टर को यहाँ बुला रहे हैं तो उसके लिए अगर कोई कंपनी आती है तो कंपनी के लिए जो लैंड लेबर कैपिटल एंटरप्रेन्योर वाला कॉन्सेप्ट है उसमें आपको उसको बहुत ही ईज़ करना पड़ेगा। यानी कि जो ईज़ ऑफ डूइंग बिजनेस का जो क्राइटेरिया है ना, जो इंडिकेटर्स हैं, उसको आपको स्ट्रॉन्ग करना पड़ेगा। तो लैंड एक्विजिशन रिस्क है उसको कम करना होगा, जो लेबर लॉज हैं उसको ईज़ करना पड़ेगा, जो प्रॉफिट है वो प्रॉफिट में उनको पार्टिसिपेशन देना होगा। ठीक है, इसके अलावा जो लीगल चीज़ें हैं, लीगल टर्म्स हैं, जहाँ पर लोगों को इवन भले उनका कंपनी डिफ़ॉल्ट हुआ हो और उनको कई बार ये होता था कि उल्टा उनको पनिश किया जाता था, एक तो उनकी कंपनी डूब गई, दूसरा उनको पनिश भी किया जाता था, उनको इवन क्रिमिनल रिकॉर्ड में रख दिया जाता था। तो उस चीज़ को ईज़ करने की ज़रूरत है और जो चीज़ें सिविल मैटर की उसको सिविल में ही सुलझाया जाए। तो ये एक यहाँ पर PPP Model को अच्छा बनाने के लिए Vijay Kelkar साहब के ये रिकमेंडेशंस थे जिसको कि मानने के लिए कहा गया था। On the regulatory front complaining need the compelling need would be the the promulgate a PPP legislation which can provide a robust legal ecosystem. जो मैंने अभी आपको कहा कि जो वेरियस एक्टर्स हैं, स्टेक होल्डर्स हैं, उनके लिए एक अच्छा इकोसिस्टम, लीगल इकोसिस्टम होना बहुत ज़रूरी है। The key to a successful PPP is to provide stable revenue flow, है ना। जो बातें अभी मैंने की सारी वही सारी बातें इसमें लिखी हुई हैं आगे, आप इसको पढ़ भी सकते हैं। तो ये पूरा का पूरा PPP Model को इन्हांस करने के लिए और स्टेबल पॉलिसी एनवायरनमेंट याद रखिएगा, स्टेबल पॉलिसी एनवायरनमेंट को क्रिएट करना होगा अगर हम फ्रेश इन्वेस्टमेंट भारत में चाहते हैं और पोस्ट कोविड मॉडल को एक अच्छे मॉडल की तरह और वो एक सस्टेनेबल मॉडल हो ये चाहते हैं, तो हमें देखना होगा कैसे जो मिलियंस ऑफ पीपल है ना भारत में, उनको कैसे हम वर्कफोर्स में तब्दील कर सकें, एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकें, और उसके लिए पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप बहुत ज़रूरी है।
भाई कुछ न्यूज़ देखते हैं जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Air emergency measures from October 15, Delhi government ने फैसला किया है। देखिए आपको याद होगा GRAP लाया गया था, ठीक है, ग्रिड एक्शन, एक्शन प्लान। तो ये जो एक्शन प्लान था इसमें इसको CPCB ने इस पर एक टास्क फोर्स भी बनाया था और ये आता है वैसे तो EPCA के अंतर्गत, ठीक है, एनवायरनमेंट पोल्यूशन अथॉरिटी के अंतर्गत, याद रखिएगा, प्रिवेंशन एंड कंट्रोल EPCA। तो ये सब बॉडी बहुत इंपॉर्टेंट है, EPCA इंपॉर्टेंट है, CPCB इंपॉर्टेंट है। तो इन्होंने ये कुछ मेजर्स दिए हुए हैं कि कैसे जो एयर पोल्यूशन है उसको कैसे हम काउंटर कर सकते हैं। उसके लिए यहाँ प्रॉपर लिखा हुआ है कि जब एयर जब मॉडरेट हो तो आप कौन-कौन से स्टेप्स ले सकते हैं, जब पुअर क्वालिटी और मॉडरेट से पुअर में पहुँच जाए, जैसे अभी भारत अभी जो दिल्ली में हुआ है एक्चुअली में, उसमें क्या-क्या किया जा सकता है। तो stop garbage burning, garbage burning in landfills, इसके बाद ये उसके बाद periodic mechanism of sweeping on the road, ठीक है, ये जो रोज़ सुबह सुबह आपने देखा है MCD की तरफ से झाड़ू वगैरह लगाए जाते हैं तो उससे भी कई सारे पार्टिकुलेट मैटर उड़ के जाते हैं। एंड वाटर स्प्रिंग वाटर मतलब वहाँ पे पहले पानी छिड़का जाना चाहिए और फिर उस पर झाड़ू लगाया जाना चाहिए। तो ये सारे मेजर्स को अपनाया जा सकता है पुअर पर। अगर ये वेरी पुअर हो जाए तो फिर क्या किया जाए, तो वेरी पुअर होने पर इसमें जो डीजल से चलने वाले जनरेटर सेट्स हैं, जेनसेट्स को बोलते हैं शॉर्ट में, उसको स्टॉप कर दिया जाना चाहिए। और वही किया है दिल्ली गवर्नमेंट ने। अक्टूबर 15 को दिल्ली गवर्नमेंट को पता चल गया कि मिड अक्टूबर के बाद से सिचुएशन और ख़राब हो जाएंगी, वेरी पुअर में पहुंच सकती है दिल्ली, क्योंकि अब पिछले बार से ज़्यादा पराली जलाए जा रहे हैं इस साल, तो स्थिति ख़राब हो सकती है। इसलिए इन्होंने डीजल से चलने वाले जेनसेट्स को अभी रोक दिया 15 अक्टूबर के बाद से। ओके, तो इसके बाद जब सीवियर में पहुंचेगा तो ये सब सरकार स्टेप ले सकती है। इमरजेंसी में क्या सरकार स्टेप ले सकती है, लोगों का घर से बाहर निकलना भी बंद कराया जा सकता है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ बंद कराया जा सकता है, क्योंकि तब सिचुएशन जो है बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाएगी, शटडाउन की स्थिति आ जाती है सीवियर होने पर। आपको पता ही होगा, फिर बिल्कुल विजिबिलिटी भी बहुत कम हो जाती है, दिखता ही नहीं है बाहर कुछ भी। तो ये सब इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। कुछ और GRAP की बात कर लेते हैं। ये एक, एक प्लान लाया गया था एयर पोल्यूशन को टैकल करने के लिए, स्पेशली इन NCR रीजन। ध्यान दीजिएगा, ये पैन इंडिया नहीं है, GRAP NCR रीजन में 2017 में इसको प्रपोज किया गया था एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री के द्वारा। तो मैंने आपको बताया APCA के अंतर्गत आता है ये, और इसमें ये सारे जो अभी मैंने डिस्कस किया है सारे क्राइटेरिया को फिक्स किया गया कि कैसे कंट्रोल करना है NR जो NCR वाला रीजन है वहाँ पर। ओके, अगला न्यूज़ देखते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, ये है Earthshot Prize से जुड़ा हुआ न्यूज़। देखिए Earthshot Prize जो है ये प्रिंस विलियम ने प्रपोज किया है।
नाम से समझ में आ रहा होगा Earthshot Prize, earth shot, अर्थ पर जाइए, अर्थ से आप एनवायरनमेंट पर जाएंगे। तो ये किस पर आधारित है ये जान लीजिए। American president John F Kennedy ने लॉन्च किया था 1961 में एक प्रोग्राम, उसका नाम था मून शॉट, ठीक है ना, मून शॉट लॉन्च किया था। इसके थ्रू उन्होंने पहले आदमी को चांद पर उतारा था। तो उसके बाद उसी कॉन्सेप्ट पर आधारित है ये Earthshot Prize. और Earthshot Prize में क्या कंसर्न है? ओवरऑल एनवायरनमेंट का कंसर्न है कि एक गोल फिक्स किया जाए, क्लाइमेट जो इमरजेंसीज है उसको ध्यान में रखा जाए और एयर को क्लीन किया जाए, प्रोटेक्ट किया जाए, ठीक है, और ओशंस को रिवाइव किया जाए और जो भी वेस्ट को टैकल करने के मेजर्स अपनाए जाएं, ये सारी चीज़ें इसके अंतर्गत आती हैं। तो आपसे दो सवाल पूछे जा सकते हैं। पहला तो ये कि Earthshot Prize क्या है, किस चीज़ से एसोसिएटेड है, तो ध्यान रखना एनवायरनमेंट से एसोसिएटेड है। दूसरा किसने प्रपोज किया है, तो ये जो प्रिंस विलियम है उन्होंने इसको अप्रोच किया है, उन्होंने इसको अभी बताया है, अनाउंस किया है, तो ये इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इसको याद रखेंगे। एनवायरनमेंट से कोई भी चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। कल आपको मैंने क्वेश्चन दिया था ए I am यानी कि Atal India A I M I crest पर, ठीक है। अब A I M I crest जो है ये क्या है, ये जो अटल इनोवेशन मिशन है इसमें ये क्या था, किसने लॉन्च किया था, ये सवाल था आपसे। तो इसका दोनों ही जो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अटल इनोवेशन मिशन ने इसको लॉन्च किया है। बहुत आसान था इसको गेस करना because A I am इसमें लिखा हुआ है। और देखिए इससे आसान क्वेश्चन यूपीएससी में भी आते हैं, ऐसा नहीं कि यूपीएससी में सारे क्वेश्चन टफ आते हैं। इसीलिए जिन्होंने क्वेश्चन पेपर नहीं देखा है ना, वो सबसे बड़ी गलती कर रहे हैं। प्लीज़ पाँच साल का क्वेश्चन कम से कम देखिए, उससे आपको ये अंदाज़ा लगेगा कि क्वेश्चन कैसे तरीके बदले जा रहे हैं क्वेश्चंस पूछने के और किस तरीके के क्वेश्चंस आते हैं। दूसरा स्टेटमेंट इसमें पूछा गया था कि इसको किसके कोलैबोरेशन से लॉन्च किया गया है, तो वाधवानी फाउंडेशन और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन दोनों के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। ये भी सही है बिल्कुल, एक्सप्लेनेशन आप पढ़ सकते हैं। दूसरा सवाल था Gandhi King scholarly exchange initiative act किस कंट्री ने प्रपोज किया है, तो ये इसको आप ध्यान से थोड़ा सा पढ़ते तो हम इसको गेस कर पाते। इसका आंसर है ए यू एस ए के द्वारा इसको लॉन्च किया गया है। और तीसरा सवाल आपसे पूछा गया था आर्टिकल 239A से जुड़ा हुआ कौन से यूटी से एसोसिएटेड है ये, तो आंसर है B union territory of Delhi, ठीक है, दिल्ली यूनियन से संबंधित है। और अब आपके आगे का क्वेश्चन है फोर्थ, पंपा रिवर से एसोसिएटेड है, इसका आंसर बताइएगा। फिफ्थ सेक्शन 69A संबंधित है। सिक्स नागार्जुन सागर, बहुत सिंपल सा आंसर होगा, जल्दी बताइएगा। ये क्वेश्चन आया हुआ है इस बार, अगर आपको याद हो तो एग्जैक्टली यही क्वेश्चन था, ठीक है। सेवेंथ नंबर क्वेश्चन आपको बताना है, एट्थ, नाइन्थ और आज दस तक आपसे क्वेश्चन पूछा गया है, ज़रूर बताइएगा कमेंट में। और आज के लिए इतना ही। Thank you so much, keep studying, subscribe ज़रूर कीजिए, पसंद आता है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और आंसर बताना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you.